Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ में kerala style saree draping की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं मेरी वाइट कलर में कॉटन की sari है, जिसमें बहुत ही प्यारा गोल्डन बॉर्डर है। अब मैं अपनी टकिंग स्टार्ट करूँगी। टकिंग स्टार्ट करने के लिए मैं अपने कमर के राइट हैंड साइड से टकिंग स्टार्ट करूँगी। पहले मैं अपने फ्लोर लेंथ मेज़र करूँगी, उसके बाद टकिंग स्टार्ट करूँगी। टकिंग करते हुए आप देख सकते हैं मैंने अपने फ्रंट में अच्छे से टक कर लिया है। इसी तरह से टाइटली और क्लीन तरीके से हमें अपने बैक में भी टक करना है। बैक में टकिंग कंप्लीट करने के बाद आप देख सकते हैं मेरा वन राउंड कंप्लीट हो चुका है। जो हमारा बेसिक टक होता है वो मैंने एकदम टाइटली से लिया है। अब मैं sari को गैदर करते हुए अपने पल्लू वाले पार्ट की तरफ जाऊंगी। अब मैं अपने पल्लू वाले पार्ट को अपने बैक से घुमाकर राइट हैंड साइड से फ्रंट की तरफ लेकर आऊँगी। फ्रंट की तरफ लाने के बाद आप देख सकते हैं मैं अपने लेफ्ट हैंड साइड से प्लेट्स बनाना स्टार्ट करूँगी। ये मैंने अपने लेफ्ट हैंड साइड से प्लेट्स गैदर कर रही हूँ। पल्लू की प्लेट्स गैदर करते समय हमें सिर्फ दो चीज़ों का ध्यान रखना है कि हमारी कोई भी प्लेट इधर उधर ना हो, प्लस हमारे जो पल्लू की फर्स्ट वाली प्लेट हो वो बाकी प्लेट्स के अकॉर्डिंग हाफ इंच चौड़ी ही हो। अब आप देख सकते हैं मैं किस तरह से प्लेट्स को अरेंज कर रही हूँ। अब मैं अपने पल्लू के स्टार्टिंग को सेट करने के लिए थोड़ा सा उसे प्रेसअप करूँगी। अब आप देख सकते हैं मैं अपने आगे की प्लेट्स भी इसी तरह से अरेंज कर लूँगी। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने एक और sari क्लिप का यूज़ किया है। अब मैं इसे शोल्डर पे रखते हुए पहले मैं इसे थोड़ा सा अरेंज करूँगी और फिर शोल्डर पे रखते हुए लेंथ मेज़र करूँगी। यहाँ देख सकते हैं मैंने अपने लेंथ मेज़र कर ली है पल्लू की। अब मैं इसे पिन से सिक्योर कर लूँगी। शोल्डर से 1 या 2 इंच बैक में ही हमें सिक्योर करना होता है।
अब मैं अपने फ्रंट में जो ये पल्लू का पार्ट आ रहा है इसे भी मैं इसकी प्लेट्स को भी मैं थोड़ा सा अरेंज करते हुए सेट कर लूँगी और फिर हाथ से प्रेस करते हुए इन्हें सेट करूँगी। अब आप देख सकते हैं मेरे प्लेट्स की जो अंदर वाली बॉर्डर है इसे मैं थोड़ा सा टर्न करते हुए एक सेफ्टी पिन की हेल्प से सिक्योर कर लूँगी। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने फर्स्ट प्लेट को उठाते हुए पिन लगाया है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी पिन किसी को शो ना हो तो आप भी इसी तरह से पिन अप करें। अब मैं अपने बस्ट एरिया के ऊपर से फैब्रिक को घुमाते हुए अपने लेफ्ट हैंड साइड पर लेकर आऊँगी और यहाँ मैं अपने प्लेट्स को भी थोड़ा सा अरेंज करते हुए जाऊँगी। पल्लू के प्लेट्स अरेंज करने के बाद आप देख सकते हैं मैं अपने कमर के पास में अपने फैब्रिक, sari के फैब्रिक को अच्छे से सेट करूँगी। फैब्रिक को कमर के पास सेट करने के बाद मैं इसे पिन से पेटीकोट के साथ सिक्योर कर लूँगी। आप देख सकते हैं मैंने पिन से सिक्योर कर लिया है। हमें पिन नीचे नहीं लगाना है, हमें पिन थोड़ा सा ऊपर साइड पे ही लगाना है। अब मैं प्लेट्स के लिए जो हमारा फैब्रिक मेज़र होगा वो मैं आपको बता दे रही हूँ। चार उंगली को ऐसे रखने के बाद हमें प्लेट्स को मेज़र करना है। जहाँ हमारे 2 राउंड कंप्लीट हुए उसके बाद से मैं अपने लेफ्ट हैंड साइड से प्लेट्स बनाना स्टार्ट कर दूँगी। ये आप देख सकते हैं मेरी प्लेट्स बन के रेडी हो चुकी है। अब मैं इसे अच्छे से सेट कर लूँगी। अब मैं अपनी फर्स्ट प्लेट को ओपन करते हुए जो मेरे राइट में एक्स्ट्रा फैब्रिक आ रहा है इसमें मैं इसे मैच कर दूँगी। फर्स्ट प्लेट को थोड़ा सा चौड़ा करने के बाद मैं अपनी बाकी की प्लेट्स को अरेंज करूँगी और यहाँ मैं एक सेफ्टी पिन की हेल्प से इसे सिक्योर कर रही हूँ। सेफ्टी पिन से सिक्योर करने के बाद अब मैं अपने फ्रंट प्लेट को अच्छे से सेट करूँगी। यहाँ आप देख सकते हैं किस तरह से मैं हाथ से प्रेस करते हुए इन्हें सेट कर रही हूँ। आपको भी इसी तरह से हाथ से प्रेस करते हुए ही सेट करना है। कॉटन की sari है इसलिए हमें थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा।
कॉटन की साड़ी में हमें प्लेट्स बनाते समय प्लेट्स बहुत ही ज़्यादा पेशेंस रखने की ज़रूरत होती है, क्योंकि कॉटन में प्लेट्स अरेंज होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। आप देख सकते हैं मैं किस तरह से फैब्रिक को ऊपर उठाते हुए प्लेट्स को अरेंज कर रही हूँ। प्लेट्स को अरेंज करते हुए मैं हाथ से ही प्रेसअप करते हुए जाऊँगी। ये आप देख सकते हैं हाथ से मैं प्रेस करूँगी अच्छे से। मेरी पूरी प्लेट्स अच्छे से प्रेसअप होकर रेडी हो चुकी है। अब आप देख सकते हैं जो मैंने पिन लगाई थी उसे मैं रिमूव कर दूँगी और ये जो मेरा एक्स्ट्रा फैब्रिक आ रहा था टकिंग के पास उसे भी मैं अच्छे से सेट करते हुए अपनी नेवल के पास ही टक कर लूँगी। नेवल के पास टक करने के बाद आप देख सकते हैं जो एक्स्ट्रा फैब्रिक मेरा आ रहा है राइट साइड पे, इसे भी मैं अरेंज करते हुए टक कर लूँगी। अब यहाँ आप देख सकते हैं मेरा पूरा लुक कंप्लीट हो चुका है। इस लुक को इन्हेंस करने के लिए मैंने एक कमरबंद का यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा ये kerala style saree draping कैसा लगा आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो किसके अकॉर्डिंग चाहिए वो भी आप मुझे शेयर कर सकते हैं। बाय।